नमस्कार। रणभेरी बज चुकी है, सत्ता संग्राम शुरू हो चुका है। लोकसभा चुनाव 2019 में Rajasthan में भी दोनों पार्टियों ने अधिकांश टिकट घोषित कर दिए हैं। हम बात करना चाहते हैं उन प्रत्याशियों से जो congress या bjp किसी भी एक तरफ से जनता के सामने वोट मांगने आ रहे हैं। उनमें खास बात उन लोगों से करनी होगी जो या तो निवर्तमान सांसद हैं या कभी सांसद रह चुके हैं, विधायक रह चुके हैं, अपने कार्यकाल में उन्होंने क्या किया, जनता को क्या दिया, जनता के क्या सवाल हैं, उनके पास भविष्य की क्या योजना है, इन सब पर बातचीत का सिलसिला A1TV शुरू कर रहा है। और आज सबसे पहले हमने शुरुआत करने का फैसला किया है सीकर के निवर्तमान सांसद स्वामी सुमेधानंद से। उन्हें भाजपा ने एक बार फिर अपना प्रत्याशी बनाया है। आर्य समाज के और वेदों के विद्वान स्वामी सुमेधानंद जी के लिए कोई आसान बात नहीं थी कि आध्यात्म से राजनीति की ओर स्विच ओवर करना, लेकिन उन्होंने आध्यात्म की अपनी साधना को जारी रखते हुए किस तरह राजनीति की, किस तरह जनता के बीच रहे, पाँच साल जनता के सामने उनको किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा, क्या वो कुछ कर पाए और क्या कुछ करना अभी बाकी है, इन सब पर बातचीत के लिए आज हमारे स्टूडियो में है स्वामी सुमेधानंद सरस्वती सीकर के निवर्तमान सांसद और वर्तमान लोकसभा चुनाव में भाजपा के एक बार फिर प्रत्याशी। आपका स्वागत है।
नमस्कार।
स्वामी जी, कैसा लगा आप अचानक आध्यात्म से राजनीति में आपने प्रवेश किया?
अध्यात्म से राजनीति में प्रवेश का एक कारण रहा कि माननीय नरेंद्र modi जी की इच्छा थी और पार्टी की इच्छा थी कि मैं सीकर लोकसभा से चुनाव लड़ूं। पार्टी ने अपने सर्वे में मुझे ये देखा कि ये व्यक्ति सीट निकाल सकता है तो मुझे आमंत्रित किया और मेरे सामने प्रस्ताव रखा। मैंने सहर्ष से स्वीकार किया और पिछला चुनाव लड़ा और उस चुनाव के अंदर मुझे ढाई लाख वोटों से विजय श्री प्राप्त हुई।
अध्यात्म और राजनीति दोनों का मेल वास्तव में एक अटपटा सा लगता है, परंतु महर्षि दयानंद सरस्वती जी महाराज का शिष्य होने के नाते महर्षि जी चाहते थे कि देश में राजनीति सुचिता हो और इस प्रकार के लोग राजनीति में आए जिनके जीवन के अंदर त्याग हो, तप हो, उन्हीं की भावना को लेकर के मैंने राजनीति में कदम रखा और मैं समझता हूँ कि मैंने मेरे पाँच साल के अंदर ये प्रयास किया है कि मैं मेरे संन्यासत्व का भी ध्यान रखूँ, आध्यात्मिक व्यवधान भी कहीं नहीं पड़े और मेरे क्षेत्र की समस्याओं का भी पूरी तरह समाधान कर सकूँ। तो इस दृष्टि से मैं संतुष्ट हूँ कि अब पाँच साल के बाद भी मैंने अपने आप को सुरक्षित रखते हुए, अपने सिद्धांतों को, मर्यादाओं को सुरक्षित रखते हुए, अपने आध्यात्मिक विषय को सुरक्षित रखते हुए भी मैं इस कार्य में सफल हुआ हूँ, ये मुझे संतुष्टि है।
स्वामी जी, क्या बड़े काम पाँच साल में आपने किए? जनता के सामने क्या बताएँगे आप कि ये ये काम मैंने किया, काम के आधार पर वोट मांग रहा हूँ?
पिछले लोकसभा चुनाव के समय में जब मैं चुनाव में गया और मैं नामांकन करने के लिए जब कलेक्ट्रेट में गया तो वहाँ पर मेरे सामने कुछ युवा आए और उन नौजवानों ने एक पत्र मुझे समर्पित किया। मैंने जो उस पत्र को खोल करके देखा तो वह पत्र लाल स्याही से लिखा हुआ था। तो मैंने युवाओं से पूछा कि आपने आपने इसको लाल स्याही से क्यों लिखा, ये ब्लू या ब्लैक से क्यों नहीं लिखा? तो उन्होंने कहा कि ये स्याही से नहीं है, ये इसके नीचे जो हस्ताक्षर हमारे रक्त के हस्ताक्षर हैं और हम ये चाहते हैं कि सीकर में मेडिकल कॉलेज होना चाहिए, क्योंकि राज्य सरकार ने सात मेडिकल कॉलेज घोषित किए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने किए थे, उनके राज्य सरकार ने उसको इम्प्लीमेंट करने का प्रयास किया, उसमें सीकर छूट गया। सीकर का हक बनता था, सीकर का अधिकार बनता था, सीकर की व्यवस्था परिस्थितियों को देखते हुए यह आवश्यक था। तो सीकर की जनता अपने आप को ठगा सा महसूस कर रही थी और ख़ासतौर से जो सीकर जहाँ पर डेढ़ लाख स्टूडेंट बाहर का पढ़ता हो, जहाँ मेडिकल और नॉन मेडिकल की बच्चे कोचिंग लेते हो, एजुकेशन की दृष्टि से सीकर पूरे स्टेट के अंदर प्रथम स्थान पर रहा हो, महिला शिक्षा के अंदर सीकर को पूरे देश के अंदर प्रधानमंत्री ने प्रथम पुरस्कार दिया हो, ऐसा जिला और उसके हाथ से मेडिकल कॉलेज निकल जाए तो उनको पीड़ा थी। तो मैंने इस चुनौती को स्वीकार किया और भगवान की कृपा से मुझे सांसद बनने का मौका मिला। मैंने इस प्रस्ताव को माननीय मुख्यमंत्री जी से परामर्श करके और प्रधानमंत्री जी के सामने रखा। और हमारे यहाँ एक ट्रस्ट है, सांवली आरोग्य ट्रस्ट, उन्होंने 25 एकड़ ज़मीन उपलब्ध कराई, कुछ भवन उनका बना हुआ था वो उपलब्ध कराया। इन परिस्थितियों को देख करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेरी पहली मीटिंग में ही इस मेडिकल कॉलेज को स्वीकृत किया, बजट के साथ स्वीकृत किया और अब आज वो 80 परसेंट बिल्डिंग उसकी बन करके कंप्लीट हो चुकी है। और मैं समझता हूँ कि शायद इसी सत्र के अंदर एमआईसी की टीम आएगी, एमसीआई की, और एमसीआई की टीम उसका इंस्पेक्शन करके, निरीक्षण करके हो सकता है इसी सत्र में उसको चलाने की अनुमति दे दे। तो पहला काम मेडिकल कॉलेज का था।
जी।
दूसरा, हमारे यहाँ के सीकर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ सबसे अधिक जहाँ के उद्योगपति, शेखावाटी के उद्योगपति बाहर रहते हैं, शेखावाटी के सैनिक सबसे अधिक हैं, शेखावाटी ने खेल के जगत में बहुत कुछ काम किया है। तो इस प्रकार से एक ऐसा क्षेत्र जहाँ के शेखावाटी के सबसे अधिक उद्योगपति, शेखावाटी के सबसे अधिक सैनिक, लेकिन हमारा क्षेत्र ब्रॉडगेज से वंचित था। पिछली सरकार में ब्रॉडगेज स्वीकृत हुआ, लेकिन उसकी पटरियों को उखाड़ करके डाल दिया और पूरे ढाई साल तक पकड़ी उखाड़ करके छोड़ दी, नया ट्रैक नहीं बन पाया, कंपनी बजट के अभाव में छोड़ करके भाग गई। मेरे सामने चुनौती थी, मैं सांसद बना, पूरा बजट लेकर के आया और मुझे संतुष्टि है कि मेरे पाँच साल के कार्यकाल के अंदर पूरा का पूरा ट्रैक बन करके कंप्लीट हो गया, नए रेलवे स्टेशन बन गए, नए प्लेटफार्म बन गए और उसके ऊपर आज गाड़ियां चल रही। रेलवे में एक और काम किया, फाटक के ऊपर हर जगह, हर जगह जाम लगा रहता था, हमने रिंगस में ओवर ब्रिज बनाया, हमने खंडेला में श्रीमाधोपुर के अंदर बनाया, नीमका थाना में बनाया, माउंडा में बनाया और एक और ब्रिज हमने लक्ष्मणगढ़ में बनाया। तीनों जिले हमारे पानी से तरस रहे हैं। 24 साल पहले हरियाणा के साथ में एक समझौता हुआ था, यमुना जल समझौता। ताजेवाला हेड से हमें पानी मिलना था, लेकिन वो पानी नहीं मिला और उस पानी से हमारे तीनों जिले सीकर, चूरू, Jhunjhunu तीनों जिलों को पेयजल मिले और नब्बे नौ लाख हेक्टेयर जमीन सिंचाई के लिए भी उसमें काम आ सकती थी। परंतु यहाँ की सरकार की इच्छा न होने के कारण, इच्छा शक्ति के अभाव में हमारी तो परिस्थितियां रही सरकार की, स्टेट गवर्नमेंट में सरकार रही तो सेंटर में हमारी नहीं होती थी, सेंटर में रही तो स्टेट में नहीं होती थी। परंतु congress की दो बार ऐसी परिस्थितियां आई कि उनके सेंटर में भी गवर्नमेंट थी, स्टेट में भी गवर्नमेंट थी, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए। पहली बार हमें मौका मिला कि हमारी सेंटर में भी गवर्नमेंट थी, यहाँ भी गवर्नमेंट थी, हरियाणा में भी गवर्नमेंट थी। माननीय प्रधानमंत्री से मिलकर के, माननीय जल संसाधन मंत्री से मिलकर के हमने तीनों सांसदों ने प्रयास किया और माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे तत्कालीन जो जल संसाधन मंत्री थे डॉक्टर राम प्रताप जी और पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara जी का सहयोग मिला और उसका परिणाम ये मिला कि हरियाणा के साथ बैठ करके एमओयू हो गया, स्वीकृति हो गई। भारत सरकार ने बीस हजार करोड़ रुपए का बजट स्वीकृत कर दिया कि पाइपलाइन के माध्यम से पानी आए। तो ये मेरी उपलब्धियां मिलेगा।
जी जी। कब तक आ जाएगा ये पानी?
अभी भगवान ने चाहा और आप सब लोगों का, पब्लिक का, मेरी क्षेत्र की जनता का आशीर्वाद मुझ पर रहा तो चुनाव के तुरंत बाद में फिर मैं इस गतिविधि को प्रारंभ करूंगा और दो साल के भीतर भीतर, अधिकतम तीन साल लगेंगे, दो और तीन साल के भीतर भीतर मेरी सीकर, चूरू, Jhunjhunu की जनता यमुना का पानी पी लेगी।
ये कब शुरू की थी आपने योजना?
ये अभी छः महीने पहले, election से छः महीने पहले ही हमने माननीय प्रधानमंत्री से निवेदन किया था।
तो और पहले करते तो आपके कार्यकाल में ही पानी पी लेते लोग।
उसमें कुछ दिक्कतें थी कि मेरे सामने ये विषय नहीं आया। जब मैंने पार्लियामेंट के माध्यम से डॉक्यूमेंट्स निकलवाए और निकलवाए कि हमारे यहाँ जल की क्या कमी है, मैं क्षेत्र में गया, क्षेत्र की जनता ने इस आवाज़ को उठाया, हमारे लिए पानी का संकट है।
जी।
माननीय मुख्यमंत्री से बात की, vasundhara जी से, हमारे जल संसाधन मंत्री से बात की, तब उन्होंने मेरे संज्ञान में ये चीज़ लाई वो कि हमारा पानी हरियाणा नहीं दे रहा है, इसलिए पानी की दिक्कत है। और मेरे संज्ञान में आते ही लगभग साल भर पहले मैंने इस गतिविधि को प्रारंभ किया, फाइल कंप्लीट की और फाइल तैयार करके इस काम को इस सिरे तक चढ़ाया।
जी। सड़कों की आप बता रहे थे काफ़ी स्थिति खराब थी आपके इलाके में,
सड़कों की दृष्टि से मैं आपको कहना चाहूँगा कि
ख़ासतौर पे खाटू श्याम जी का इतना बड़ा मेला लगता है।
पहली बात करेंगे खाटू श्याम जी। खाटू श्याम पूरे देश नहीं बल्कि दुनिया की आस्था का केंद्र है, जिसमें 25-30 लाख लोग हर वर्ष केवल मेले पर दर्शन करने के लिए आते हैं और पूरे साल भर का अनुमान अगर लगाएंगे तो लगभग एक करोड़ की संख्या जाती है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक स्थान है, आस्था का केंद्र है। उस पर हमने माननीय मुख्यमंत्री से, पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara जी से निवेदन किया और उन्होंने इक्यासी करोड़ रुपए का कृष्णा सर्किट के तहत बजट दिया। अब आप जाकर के देखेंगे वहाँ पर चारों तरफ सड़कें बनी हुई हैं। जब मेला लगता था तो मेले के समय आसपास के गांवों के रास्ते बंद हो जाते थे, क्योंकि रास्ता केवल मात्र खाटू के अंदर होकर जाता था। अब चारों तरफ रिंग रोड बन गया है, कोई भी गांव का आदमी उस रिंग रोड के माध्यम से Jaipur आ सकता है, रिंगस जा सकता है, सीकर जा सकता है, दातारामगढ़ जा सकता है, वो कहीं भी जा सकता है रिंग रोड बनने के कारण। और शहर के अंदर सीसी रोड बनाई गई है, बहुत सुंदर सड़कें बनी हैं और यात्रियों के जो यात्री चल करके आते हैं उनके लिए 200 शौचालय स्नान घर विद ड्रेसिंग रूम महिलाओं के लिए, 200 शौचालय पुरुषों के लिए और लगभग 50 शौचालय ड्राइवर के लिए और उनके लिए आवास के अंदर और लॉकर्स की व्यवस्था की गई है। अभी काम कंप्लीट हो जाएगा, काम चल रहा है। 2000 लॉकर्स होंगे। बाहर के यात्री जिनको धर्मशाला में स्थान नहीं मिलती है वो आकर के वहाँ पर अपना स्नान करें, ध्यान करें, पूजा करें और लॉकर्स में अपना सामान रख करके दर्शन के लिए जा सकते हैं। सालासर भी यात्री लाखों की संख्या में जाते हैं। सीकर से सालासर का रास्ता बहुत बेकार रास्ता था, छोटी सी सड़क थी, वो भी हमने स्टेट हाईवे में परिवर्तित कर दिया, रास्ता कंप्लीट बन गया, बहुत चमचमाती सड़क बनी है। सालासर से लक्ष्मणगढ़ और लक्ष्मणगढ़ से मुकुंदगढ़ भी हमने स्टेट हाईवे बनवा दिया है। और इधर सीकर से Jhunjhunu और लुहारू की सड़क के ऊपर इतना भीड़ रहती थी, इतना ट्रैफिक रहता था, अनेक एक्सीडेंट होते थे, वो भी फोर लेन बन करके तैयार हो गया है, काम युद्ध स्तर पर चल रहा है। तो इस तरह से सड़कों की दृष्टि से मैं आपसे कहना चाहूँगा कि लगभग सवा तीन करोड़ रुपए के, सवा तीन हज़ार करोड़ के काम रेलवे के हुए, लगभग एक हज़ार करोड़ के काम सड़कों के हुए और, और टोटल मिलाकर के चाहे रमसा के काम है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, सारा टोटल मिलाएंगे तो मेरे लोकसभा में सेंट्रल गवर्नमेंट का लगभग आठ हजार करोड़ रुपया लगा है पाँच साल।
पाँच साल में।
लोकसभा चुनाव में भाजपा से सीकर के प्रत्याशी और निवर्तमान सांसद स्वामी सुमेधानंद सरस्वती से। स्वामी जी, आपने बहुत कुछ बताया, ये किया, ये किया, ये किया, क्या नहीं कर पाए जो करना चाहते थे?
मेरी जो अपेक्षाएँ थी उसमें कुछ चीज़ें मेरी छूट गई हैं। मैंने अगले कार्यकाल के अंदर मैं संकल्पबद्ध हूँ, जनता का आशीर्वाद मिलेगा और मुझे मौका मिलेगा तो मैं उनको करूँगा। पहली चीज़ तो मैंने आपको बताया, जो पानी का प्रोजेक्ट अधूरा रह गया है उसको धरातल पर लाना है, पेयजल का, यमुना पानी का। दूसरा मेरा ये विचार था कि सीकर वो जिला है जिसने बास्केटबॉल और वॉलीबॉल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी दिए, लेकिन दुर्भाग्य ये रहा कि हमारे जिला स्तर पर इस प्रकार का कोई स्टेडियम नहीं है जिसमें राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएँ हों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएँ हों। तो मेरा ये प्रयास रहेगा कि अब की बार मैं एक इंडोर स्टेडियम तैयार करवाऊं। कारण क्या है कि तीन महीने बरसात का मौसम रहता है, तीन महीने ठंड का मौसम रहता है, छः महीना जब खिलाड़ी मैदान में नहीं जा पाएगा, ग्राउंड में नहीं जा पाएगा, तो वो ठीक रिजल्ट नहीं दे पाता है। तो ये होगा। इसके साथ में मेरा प्रयास रहेगा कि हमारे पड़ोस में हरियाणा प्रांत के अंदर साई के बीस सेंटर चलते हैं, उनमें अनेक प्रकार की विंग्स हैं, नर्सरी विंग्स हैं, लेकिन हमारे यहाँ केवल जोधपुर में एक विंग छोड़ करके एक अभी नर्सरी विंग मैंने हॉकी की हमारे मेरे लोकसभा क्षेत्र में ही बावड़ी में प्रारंभ करवाई है, बालिकाओं की है। तो मैं चाहता हूं कि मेरे लोकसभा क्षेत्र में basketball, volleyball, athletics, gymnastic, boxing और अनेक प्रकार की जिम होनी चाहिए, विंग होनी चाहिए। उसमें ये में क्या है कि भारत सरकार एक बच्चे को चार सौ रुपये डेली खर्चा देती है, खाने के लिए साधन देती है, उनको पढ़ाई की व्यवस्था करती है, उनको छात्रावास उपलब्ध कराती है। जब हमारे युवाओं को इस प्रकार की सुविधाएं मिलेंगी तो मैं चाहता हूं कि मेरे उसी स्टेडियम के अंदर कम से कम दो तीन विंग होने चाहिए और कुछ विंग्स मेरी तहसील लेवल पर होने चाहिए। मेरा ये भी प्रयास रहेगा कि जितने भी मेरे तहसील हेडक्वार्टर हैं वहाँ भी मैं एक समुचित ट्रैक उपलब्ध कराऊं, एक अच्छा जिम उपलब्ध कराऊं और वहाँ पर बास्केटबॉल आदि के ग्राउंड्स उपलब्ध हों, वॉलीबॉल के बास्केटबॉल के ग्राउंड उपलब्ध हों, ताकि वहाँ भी बच्चे खेल सके। और उसके बाद में ग्रामीण क्षेत्र में जहाँ मुझे लगेगा कि भाई यहाँ के बच्चे इस चीज़ में विशेष हैं, जैसे हमारे यहाँ एक जगह थोरासी है, थोरासी के अंदर फुटबॉल की टीमें खेलती हैं और आप कभी जाकर के देखेंगे थोरासी का स्टेडियम हमारे जिला स्टेडियम से भी बढ़िया स्टेडियम बना रखा है गांव के लोगों ने सहयोग से। मैंने वहाँ ग्यारह लाख रुपए दिया और ग्यारह लाख रुपए दे करके मैंने एक जिम तैयार करवाया है। उस जिम को जब आप जाकर के देखेंगे तो सारी की सारी फैसिलिटीज आपको वहाँ पर मिलेंगी। शहर के अंदर एक जिम के अंदर बच्चे जाते हैं जहाँ दो हज़ार रुपये मंथली दिया जाता है, वहाँ निःशुल्क दृष्टि से वहाँ की कमेटी उस जिम को चला रही है और बच्चे जाकर के वहाँ जिम करते हैं और इतने संतुष्ट हैं वहाँ के युवा कि मैं जब जाता हूँ तो वो मेरा कहते हैं गुरुजी आपने बहुत अच्छा काम किया है, हम बहुत प्रसन्न हैं। तो मेरा मैंने नौ जगह पर और भी जिम दिए हैं, लेकिन वो जिम अभी कंप्लीट नहीं हो पाए हैं पूरे, दो तीन स्थानों पर तो हो चुके हैं। तो मैं चाहूँगा कि अनेक हर दस पंचायत के बीच में एक इस प्रकार का केंद्र हो जहाँ पर एक जिम हो, वहाँ पर एक अच्छा ट्रैक हो, वहाँ पर बच्चों के लिए सुविधाएं हो, ताकि मेरे बच्चे पुलिस में जा सकें, अर्धसैनिक बलों में जा सकें, सेना में जा सकें, और भी जहाँ जहाँ Kota होता है, जैसे रेलवे में स्पोर्ट्स का Kota है, बैंकों में स्पोर्ट्स का Kota है, विभिन्न कंपनीज में स्पोर्ट्स का Kota है, प्राइवेट सेक्टर, सेक्टर में स्पोर्ट्स का Kota है, मेरे नौजवानों को रोजगार मिले। तो ये मेरा प्रयास रहेगा अगले आने वाले कार्यकाल में। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी मोटी चीज़ें, जैसे उद्योग नहीं है, पानी आएगा तो इंडस्ट्री आएगी, पानी के साथ साथ इंडस्ट्री आएगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा। तो ये मैं चाहूँगा कि हमारे यहाँ का जैसे इंडस्ट्री की दृष्टि से हमारे नीम का थान और खंडेला से लाइमस्टोन निकल करके और मोरवी में जाकर के बर्तन बनते हैं, क्यों नहीं मेरे क्षेत्र के अंदर ही फैक्ट्री हो, लेकिन पानी के अभाव के अंदर इस प्रकार का नहीं हो पाता है। यहाँ सीमेंट की फैक्ट्री लग सकती है, हमारे पास पर्याप्त सुविधाएं हैं।
थोड़ी राजनीतिक बात कर लेते हैं। आपके सामने सुभाष महरिया congress ने मैदान में उतारा है, पूर्व सांसद थे, भाजपा के ही सांसद थे, भाजपा की ही सरकार में केंद्र में मंत्री रहे और अब भाजपा से ही लड़ने के लिए मैदान में उतर गए। पहले तो क्या ये लड़ाई भाजपा वर्सेस भाजपा है या congress वर्सेस भाजपा है?
नहीं, देखिए, माननीय सुभाष जी मूलतः उनका परिवार का जो बैकग्राउंड है वो congress का रहा है। माननीय भैरों सिंह जी शेखावत उनको राजनीति में लेकर के आए और उनको चुनाव लड़ाए और वो तीन बार यहाँ से सांसद भी रहे और उनके परिवार को पर्याप्त टिकटें दी, उनके भाई को टिकट दी, उनके दामाद को टिकट दी, उनके बहनोई को टिकट दी, उनको भी पांच बार टिकट दी। लेकिन अब वो उनका मानस है कि उनको भाजपा रास नहीं आई, दो बार हार गए और वो congress में चले गए। आदमी स्वतंत्र है इस लोकतंत्र के अंदर, वो किसी भी पार्टी में जा सकता है और वहाँ चुनाव लड़ सकता है। तो मैं समझता हूँ कि सुभाष जी को टिकट मिला है और वो मेरे सामने फाइट करेंगे और मुकाबला तो अच्छा है। मैं भी प्रयास करूँगा कि मैं जीत तो मुझे स्पष्ट लग रही है लोगों की भावनाओं को देखते हुए कि जहाँ भी जाते हैं हमें लोगों की भावना एक ही है कि modi प्रधानमंत्री बने। और मैंने मेरे पाँच साल में जो कार्यकाल में काम किया है, मैंने जो बीस साल तक पच्चीस साल तक सीकर में जो सेवाएं दी हैं, पिछले चालीस साल से मैं समाज सेवा की दृष्टि से काम कर रहा हूँ, लोगों का आशीर्वाद मिलेगा।
modi फैक्टर कितना काम करेगा चुनाव में?
modi फैक्ट्री इसलिए काम करेगा कि modi जी ने काम किए और काम क्या किए modi जी ने, मैं अपने लोकसभा क्षेत्र के आपको बता देता हूं। मेरे लोकसभा क्षेत्र के अंदर congress ये कहती रही गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ। गरीब को क्या चाहिए? गरीब को रहने को मकान चाहिए, गरीब को सिर ढकने के लिए मकान चाहिए, गरीब को खाने को रोटी चाहिए, गरीब को उद्योग चाहिए, गरीब को सुरक्षा चाहिए, गरीब को चिकित्सा चाहिए। माननीय प्रधानमंत्री जी modi जी ने ये सब चीज़ उपलब्ध कराई। पहली बात तो मेरे लोकसभा क्षेत्र के अंदर ग्रामीण अंचल के अंदर एक लाख और छियालीस हजार प्रधानमंत्री आवास बन करके तैयार हुए वो, और साढ़े नौ हजार प्रधानमंत्री आवास योजना हमारे यहाँ शहरों में बने हैं। इसी तरह शौचालय भी, इनसे अधिक शौचालय बने हैं, शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र में शौचालय बने हैं। बिजली के क्षेत्र में जहां दस हजार रुपया दे करके बिजली कनेक्शन मिलता था, ढाणी में रहने वाला व्यक्ति जब अप्लाई करता था उसको डिमांड नोट बना के दे दिया जाता था दस लाख रुपए का, पंद्रह लाख रुपए का, बीस लाख रुपए का, दूरी के हिसाब से। लेकिन प्रधानमंत्री जी की दीनदयाल उपाध्याय जीवन ज्योति योजना के तहत केवल पाँच सौ रुपये के अंदर मेरे क्षेत्र में लाखों लोगों को बिजली कनेक्शन मिले हैं। पंद्रह हजार कनेक्शन मिले उजाला योजना के तहत और लगभग एक लाख और छब्बीस हजार कनेक्शन मिले हैं दीनदयाल उपाध्याय जीवन ज्योति योजना। तो बिजली के कनेक्शन दिए, मकान बना करके दिए, बीमा की सुविधा उपलब्ध कराई और एक बहुत बड़ी बड़ा काम जो प्रधानमंत्री जी ने किया है, आदमी बीमार हो जाता था तो बीमारी को छिपा कर रखता था कि अगर परिवार के लोगों को बता दूंगा उनको जमीन बेचनी पड़ेगी, उनको गहने बेचने पड़ेंगे, वो परेशान होंगे, दुखी होंगे। प्रधानमंत्री जी ने इस पीड़ा को समझा और आयुष्मान भारत के तहत वो एक स्कीम लेकर के आए हैं कि प्रत्येक परिवार का पांच लाख रुपए का सुरक्षित बीमा होगा और इससे लगभग पचास हजार जो परिवार हैं वो लाभान्वित होंगे। तो इतनी बड़ी स्कीम लेकर के आए हैं वो, करोड़ों लोग इसका लाभ उठाए, लोग तीस पैंतीस करोड़ों का इसका लोगों को इसका लाभ मिलेगा, तो वो लाभ हमारे देश की जनता को मिलेगा।
लोग कहते हैं कि ये सब आंकड़े ही हैं और कागजों में हैं और अखबारों में हैं।
धरातल पर है ये तो एक लाख से अधिक लोग, एक लाख दस हजार लोग इस आयुष्मान भारत योजना का लाभ उठा चुके हैं। हमारी यहाँ जो मुख्यमंत्री थी vasundhara जी, उन्होंने यहाँ पर भामाशाह योजना लागू की, सत्ताईस लाख लोगों ने Rajasthan में लाभ उठाया। कितना बड़ा लाभ उठाया था। गरीब आदमी जो हॉस्पिटल की दहलीज पर नहीं खड़ा हो सकता था, उनके हार्ट के ऑपरेशन हुए, कैंसर के ऑपरेशन हुए, किडनी के ऑपरेशन हुए, कितने सारे ऑपरेशन हुए। सत्ताईस लाख परिवार आज vasundhara जी को दुआ दे रहे हैं।
नहीं, पर फिर ये विधानसभा चुनाव में सीकर भी हार गए आप,
वो बहुत सारे कारण होते हैं, चुनाव में बहुत सारे कारण होते हैं, चुनाव एक अलग मुद्दा होता है, लेकिन प्रश्न खड़ा होता है कि गरीबों के हित में जो modi जी ने काम किए हैं, हमारी सरकार ने काम किए हैं,
महादेव सिंह खंडेला जीत गए, नीम का थाना हार गए। नहीं तो वो तो चार महीने पहले की बात है ना, चार महीने पहले की बात है। नीम का थाना आ रहे हैं आप, महादेव सिंह खंडेला जैसे निर्दलीय जीत गए हैं, सीकर में राजेंद्र पारीक जीत गए हैं, तो आपके इलाके में काफ़ी सारी सीटों पर bjp हारी है।
बहुत सारी, बहुत सारे फैक्टर ऐसे हुआ करते हैं राजनीति में जिनका प्रभाव कुछ और होता है। सीकर की कुछ और बातें थी और मैं इसलिए कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री जी के कामों को देख करके आप बच्चे बच्चे के मन में modi modi, मैं बता रहा हूं आपको, एक गांव में बैठने के लिए गया, हमारे आपने खंडेला जी की बात की, महादेव जी को उनके गांव में बैठने के लिए गया, तो एक बैठक थी, उसमें बैठे थे पचास साठ आदमी बैठे थे, एक बुजुर्ग आदमी अस्सी साल का आदमी आया और वो आकर के बैठ गया। तो बातचीत चल रही थी राजनीति की, तो मैंने पूछा बाबा आपके मन में क्या है? तो कहने लगे महाराज मन में क्या है, देश मांगे modi और बच्चा मांगे गोदी। तो अनपढ़ आदमी अस्सी अस्सी साल के लोग भी आज इस बात को कह रहे हैं कि modi modi हो रही है, और मुझे नहीं कहना चाहिए इस बात को, कल सीकर में कवि सम्मेलन चल रहा था, तब टिकट के डिक्लेरेशन तो हो रही थी सुभाष जी की और पब्लिक कर रही थी modi modi.
नहीं, लेकिन चलिए एक बात बताइए, क्या ऐसा नहीं लगता आपको कि विधानसभा चुनाव में सवाल था vasundhara राजे को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने का, एक बार और मतलब दोबारा मतलब तीस, तीसरी बार, और अब modi को प्रधानमंत्री बनाने का है, तो क्या आपको ऐसा लगता है कि लोगों की सोच में ये फर्क रहा होगा कि मुख्यमंत्री बनाने के प्रश्न पे तो वो bjp के साथ नहीं रहे, लेकिन प्रधानमंत्री बनाने के प्रश्न पे bjp के साथ आ जाएंगे, ऐसा लगता है आपको?
ये मुझे स्पष्ट लगता है क्योंकि modi जी ने देश के लिए जो काम किया है, यहाँ केवल एक स्टेट का प्रश्न था, वहाँ राष्ट्र का प्रश्न है। और modi जी ने राष्ट्र के जिस ढंग से आगे बढ़ाया है, आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखेंगे, पहले छोटी सी कोई घटना पाकिस्तान में के विरुद्ध होती थी या कश्मीर में कोई होती थी तो कहीं कोई बोलता था, कहीं कोई बोलता था, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उस बात को उठाया जाता था। आप इसी से अनुमान लगा सकते हैं कि मुस्लिम देशों का जो संघ है, सत्तावन देश उसमें हैं, वहां जब उसकी बैठक हुई तो हमारी विदेश मंत्री जी ने उसकी अध्यक्षता की। पाकिस्तान की हिम्मत नहीं उस मीटिंग में आने की।
सब मान लिया। मैं तो ये जानना चाहता हूं कि modi जी ने विधानसभा चुनाव में वोट मांगे थे, आए थे प्रचार करने, आप भी थे विधानसभा चुनाव में प्रचार कर ही रहे थे पार्टी का। मतदाता ये कैसे तय करता है कि आप भी वोट मांग रहे थे, modi जी वोट मांग रहे थे, तब तो उसने वोट दिया नहीं, और अब आप वोट मांगेंगे और modi जी वोट मांगेंगे तो अब दे देगा, ये शिफ्टिंग क्यों होगी?
हाँ, उसमें मैं आपको बता रहा हूं, कारण है कि लोग ठगे गए। आपने जो बात कही है उसका भी एक कारण है। हम भी, मैं भी वोट मांग रहा था, modi जी भी वोट मांग रहे थे, लेकिन congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय ने सीकर की धरती पर एक बयान दिया कि मैं किसानों के सारे कर्जे माफ कर देंगे, एक दो तीन चार पाँच दस तक गिनती करके कहा दस दिन में दे देंगे। तो पहले कहा किसानों के सारे कर्जे, सभी बैंकों के लोन। उसके बाद माने मुख्यमंत्री जी बने अशोक जी, तो उन्होंने कहा दो लाख तक के करेंगे। उसके बाद में आगे सहकारिता पर, सहकारिता के तो हम तो किसान ठगा महसूस कर रहा है अपने आप को, और किसान ने ठान ली है कि जिस धोखेबाजी के साथ में बैकडोर से Ashok Gaholt मुख्यमंत्री बना है, उसका करारा जवाब इस चुनाव में देंगे।
नहीं तो आपको ऐसा लगता है कि अब जो आपकी जीत होगी वो Ashok Gaholt के तीन महीने के कार्यकाल की वजह से होगी, वोट शिफ्टिंग, वोट शिफ्टिंग इसलिए होगी।
congress के congress के वादा खिलाफी के खिलाफ वोट पड़ेगा और modi जी के पक्ष में वोट पड़ेगा, उनके कार्यों के लिए वोट पड़ेगा, हमारे कार्यों के लिए वोट पड़ेगा। और congress ने जो झूठ बोली थी, पंजाब में धोखा दिया, कर्नाटक में धोखा दिया, Rajasthan और मध्य प्रदेश में धोखा दिया, छत्तीसगढ़ में धोखा दिया, पांच स्टेट में जो congress धोखा दे चुकी है उसका जवाब देगी गवर्नमेंट, पब्लिक अब करारा जवाब देगी।
नोटबंदी, बाजार की मंदी, बाजार में पैसा नहीं है, आपको पता होगा, आप चुनाव लड़ेंगे तो मालूम पड़ ही जाएगा। जब जाएंगे तो पहले जो आदमी पाँच हज़ार रुपये चंदा देता तो पाँच सौ निकालने में भी दो बार सोचेगा। तो वो जो बाजार की हालात है, जो नोटबंदी के बाद के हालात हैं, आपको लगता है बाजार सीकर तो बड़ा एक बाजार है और सीकर के इतने प्रवासी उद्योगपति पूरे देश में हैं, तो इन सब का कोई इफेक्ट आएगा चुनाव में?
आर्थिक दृष्टि से जो बात आपने कही, जब हमने सरकार, माने modi जी ने सरकार संभाली थी विश्व रैंकिंग के ऊपर हम ग्यारहवें स्थान पर थे आर्थिक दृष्टि से, आज हम तीसरी जगह पर खड़े हैं, चौथे छठे स्थान पर खड़े हैं। और अर्थशास्त्री इस बात को कहते हैं कि भारत अब छठे स्थान पर फ्रांस को पीछे छोड़ दिया। एक साल में modi जी की सरकार आने के बाद में एक साल में हम इंग्लैंड को पीछे छोड़ेंगे और पाँच साल के बाद में भारत वो ताकत बन जाएगी, दुनिया की जो तीन ताकत है उनमें एक बन जाएगी। तो जहाँ तक बात नोटबंदी की है, नोटबंदी के लिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको भी ध्यान है, मुझे भी ध्यान है कि हमारी सरकार से पहले जब हमारे लोग बैंक में जाते थे लोन लेने के लिए तो बैंक कहते थे हमारे पास पैसा नहीं है। हमारी सरकार बनने के बाद वित्त मंत्री के पास सभी बैंकों के जो संचालक हैं वो आकर के बैठ गए और उन्होंने कहा कि हमारे बैंक दिवालिये घोषित हो गए हैं। नोटबंदी का पहला लाभ ये हुआ कि सारा का सारा पैसा बैंकों में आ गया, जो मार्केट में पड़ा हुआ था, ब्लैक मनी के रूप में काम होता था, उग्रवाद में काम आता था, और काम होता था, वो सारा का सारा बैंकों में आ गया। और आज बैंकों में आप जाएंगे तो आपके पास, बैंकों के पास पैसे की कोई कमी नहीं है। तो बैंक स्ट्रांग हुए हैं, मजबूत हुए हैं और बैंक आज पैसा देने के लिए तैयार बैठे हैं। आम आदमी को तकलीफ किसी प्रकार की नहीं हुई। तकलीफ किन को हुई? मायावती ने नोटों के कमरे भर रखे थे, उसको तकलीफ हुई, मुलायम सिंह को तकलीफ हुई, congress को तकलीफ हुई। जिन लोगों ने ब्लैक मनी राजनीति चलाने के लिए और अलग और दूसरे काम करने के लिए कमरे भर रखे थे, मकान भर रखे थे, वो उनके काम नहीं आया, तकलीफ उनको, इसलिए शोर मचाते हैं। आम आदमी को कौन सी तकलीफ हुई है?
यह है सीकर के निवर्तमान सांसद और इस चुनाव में भाजपा के प्रत्याशी स्वामी सुमेधानंद सरस्वती। इनका मानना है कि विधानसभा चुनाव में भले ही सीकर की जनता का वोट पार्टी के साथ, भाजपा के साथ उस तरह नहीं रहा जिस तरह रहना चाहिए था, लेकिन अब सामने modi है, इनके किए हुए पाँच साल के काम हैं और तीन महीने की गहलोत सरकार की कथित वादा खिलाफी है, जिसकी वजह से वोट शिफ्टिंग होगी और जिस सीकर ने भाजपा को उसकी आकांक्षाओं के अनुरूप वोट नहीं दिया विधानसभा चुनाव में, वो सीकर लोकसभा क्षेत्र की जनता अब लोकसभा चुनाव में भाजपा की आकांक्षा के अनुरूप modi के लिए, स्वामी सुमेधानंद के लिए वोट करेगी। क्या ये वोट शिफ्टिंग हो पाएगी? सुभाष महरिया सामने है, वो भी एक दिग्गज है, congress की तरफ से मैदान में उतर रहे हैं और भाजपा की सरकार में केंद्र में मंत्री रह चुके हैं। हम उनसे भी किसी दिन बात करना चाहेंगे ताकि जनता के सामने उनका पक्ष भी आए। फिलहाल आज इतना ही, नमस्कार।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।